हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज के इस video में हम पढ़ने वाले हैं om ke niyamo ki simaye। ठीक है, तो om ke niyamo ki simaye को हम जानेंगे और उसके बाद हम जानेंगे भैया कि ओ, जो ओमीय प्रतिरोध होता है वो क्या होता है, अनओमीय प्रतिरोध किसे कहते हैं, ओमीय चालक किसे कहते हैं, अनओमीय चालक किसे कहते हैं, इन सभी का परिभाषा जानेंगे और बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों अपने टॉपिक को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि ओम के नियमों को किस मतलब क्या सीमाएं होती हैं। तो ओम के om ke niyamo ki simaye, इनकी सीमाएं कौन-कौन सी है इसको हम जानते हैं। तो याद रखेंगे om ke niyamo ki simaye क्या है, निम्न है भैया, निम्न है। तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि इसकी सीमाएं, इनकी सीमाएं निम्न होती हैं। अब वो कौन-कौन सी होती हैं, तो इनकी सीमाएं में ही हमें दो टॉपिक को बारे में जानना है। वो सबसे पहला टॉपिक है ओमीय चालक। क्या है, ओमीय, ओमीय प्रतिरोध। ठीक है, ओमीय प्रतिरोध को जानना है। और दूसरा हमें जानना है अम-, अनओमीय प्रतिरोध। ठीक है, इनका परिभाषा हमें इस video में लिखना है। ठीक है, और जानना है, बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे ओमीय प्रतिरोध किसे कहते हैं, तो भैया जो मतलब कोई भी ऐसा चालक है जो चालक ओम के नियमों को क्या करता है भैया, जो पालन करता है, उसे हम क्या कहते हैं, ओमीय प्रतिरोध कहते हैं। मतलब कोई भी ऐसा चालक है जो क्या करता है, कोई ऐसा चालक जो ओम के नियमों को, ओम के नियमों का क्या करता है भैया, पालन करता है, अनुसरण करता है या पालन करता है, उसे भैया हम क्या कहते हैं, ओमीय चालक कहते हैं, ओमीय चालक कहते हैं। ठीक है, और उसके प्रतिरोध को मतलब उसके मतलब उस चालक में उत्पन्न प्रतिरोध को हम क्या कहते हैं, ओमीय प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, तो आपको यहीं से आपको याद रखना है, मतलब ऐसा जो चालक ओम के नियमों का पालन करता है, ठीक है, ओम का नियमों का पालन करता है, उसे हम ओमीय चालक कहते हैं तथा उसके प्रतिरोध को ओमीय प्रतिरोध कहते हैं। समझ में आया क्या कहा जा रहा है? तो डेफिनेशन को रटना नहीं है भैया, डेफिनेशन को समझना है। कहा यही जा रहा है कि ऐसा चालक जो ओम के मतलब जो चालक ओम के नियमों का पालन करता है उसे हम ओमीय चालक कहते हैं तथा उसके प्रतिरोध को ओमीय प्रतिरोध कहते हैं। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे डेफिनेशन लिख दे रहा हूँ। ठीक है, तो डेफिनेशन हम कैसे लिखेंगे, इसको मैं मिटका दे रहा हूँ, यहाँ से आप याद रख सकते हैं। तो हम क्या लिखेंगे कि ऐसा चालक मतलब जो चालक om ke niyamo का पालन करता है उसे ओमीय प्रतिरोध कहते हैं तथा ओमीय चालक कहते हैं, सॉरी ओमीय चालक कहते हैं तथा उसके प्रतिरोध को ओमीय प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, समझिएगा क्या कहा जा रहा है। जो चालक ओम के नियमों का पालन करता है उसे हम ओमीय चालक कहते हैं तथा उसके प्रतिरोध को हम ओमीय प्रतिरोध कहते हैं। तो इसमें आपको पॉइंट्स में आपको समझ में आ गया होगा क्या कहा जा रहा है कि जो ओम के नियमों का क्या करता है भैया, पालन करता है, ठीक है, उसे हम ओमीय चालक कहते हैं तथा उसके प्रतिरोध को ही क्या कहते हैं, हम ओमीय प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, ऐसे ही जस्ट इसके अपोजिट है ये अनओमीय प्रतिरोध, मतलब ऐसा प्रतिरोध जो ओम के नियमों का पालन नहीं करता है उसे हम अनओमीय चालक कहते हैं। ठीक है, मतलब हमने क्या कहा भैया कि ऐसा जो चालक क्या करता है, जो चालक क्या करेगा, ओम के नियमों का, मतलब ओम्स लॉ, जो ओम का नियम है इसका पालन नहीं करता है, ठीक है, पालन नहीं करता है, उसे हम क्या कहेंगे, हम उसे अनओमीय, अनओमीय चालक कहेंगे। ठीक है, तो हमने क्या कहा, जो चालक ओम के नियमों का पालन नहीं करता है उसे हम अनओमीय चालक कहते हैं और उसके प्रतिरोध को, उसके जो प्रतिरोध होता है उसके प्रतिरोध को ही क्या कहते हैं भैया, अनओमीय प्रतिरोध कहते हैं, अनओमीय प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, तो आपको आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा कि जो चालक ओम के नियमों का पालन करते हैं उसे हम ओमीय प्रतिरोध, सॉरी अनओमीय चालक कहते हैं तथा उसके प्रतिरोध को अनओमीय प्रतिरोध कहते हैं। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। तो मैं यहाँ पे डेफिनेशन लिख दे रहा हूँ। ठीक है, तो डेफिनेशन आप क्या लिखेंगे, डेफिनेशन आप यही लिखेंगे कि जो चालक om ke niyamo का पालन नहीं करता है उसे ओमीय क्या कहते हैं भैया, अनओमीय चालक कहते हैं, कहते हैं तथा उसके प्रतिरोध को प्रतिरोध को क्या कहते हैं भैया, अनओमीय प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। हमने यही कहा कि जो ओम के नियमों का क्या करता है भैया, पालन नहीं करता है, ठीक है, तथा उसे क्या कहते हैं, ओमीय चालक, अनओमीय चालक कहेंगे, तथा उसके प्रतिरोध को हम क्या कहेंगे, अनओमीय प्रतिरोध कहते हैं। तो आशा करते हैं आपको ओम के नियमों की जो सीमाएं यदि पूछ लिया जाए तो ये दो टॉपिक को आपको लिख देना है, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, वहाँ पे आपको फुल टू फुल मार्क्स मिल जाएंगे। और इसमें दो पॉइंट्स थे, इसमें चार पॉइंट्स के बारे में हमने जाना। पहला कि भैया ओमीय ओमीय प्रतिरोध किसे कहते हैं और अनओमीय प्रतिरोध किसे कहते हैं। दूसरा हमने ये भी जाना कि अनओमीय चालक किसे कहते हैं और अनओमीय चालक किसे कहते हैं। तो यदि एग्जाम में कोई भी टॉपिक आता है तो आप अच्छे से लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। मैं यही कहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पे नए होंगे तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, video को लाइक कर दीजिएगा और हो सके तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको video कैसा लगा और परिभाषा समझ में आया है या नहीं आया है। ठीक है, और दूसरी बात, यदि आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा। ठीक है, यदि आप सीरियसली class 12th का physics केमिस्ट्री का अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हैं, चैप्टर वाइज सीक्वेंस में एक एक करके video को पढ़ना चाहते हैं और डेफिनेशन को समझना चाहते हैं, रट्टा नहीं मारना चाहते हैं, तो आपको इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में physics और केमिस्ट्री दोनों का लिंक दिया जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप चैप्टर वाइज सीक्वेंस में एक एक करके video को पढ़ सकते हैं और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं। अदरवाइज यदि आपके स्कूल में, कोचिंग में यदि कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आता है तो उस टॉपिक का केवल नाम लिखना है। जैसे कि मान लेते हैं आपको ओम का नियम नहीं समझ में आ रहा है तो आप लिखिए ओम का नियम brother sir, आपको video मिल जाएगा, वहां से जाकर आप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है, यदि नहीं मिलता है कोई भी ऐसा टॉपिक जिसके बारे में आपको जानना है, ठीक है, और समझना है, याद नहीं करना है, रट्टा नहीं मारना है, तो आप इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं और उस टॉपिक का नाम लिखकर हमें व्हाट्सएप पे इस नंबर पे हमें मैसेज कर देंगे तो आपको video का लिंक तुरंत प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।